Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, यह सीरीज नंबर निन्यानबे है। एंड दोस्तों, ये सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो चलिए चलते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि किसी विश्लेषी व्यायाम में क्या शामिल होते हैं? तो दोस्तों, किसी विश्लेषी व्यायाम में पेशियों का छोटा समूह शामिल होता है। विश्लेषी विश्लेषण व्यायाम यानी कि एनालिटिक एक्सरसाइज में पेशियों का छोटा समूह शामिल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन शारीरिक दक्षता यानी फिजिकल फिटनेस एवं स्वास्थ्य के विकास में सहयोग नहीं करता? कौन नहीं करता? सबसे पहले शुरू से पढ़ते जाएंगे। ए है प्रतिदिन व्यायाम करना। दोस्तों, यह तो हमारे फिटनेस को बहुत अच्छा करता है। एंड खेल खेलना ये भी करता है। एंड योग और व्यायाम करना ये भी करता है। बट ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट होगा। यह शारीरिक शिक्षा के विषय में लिखना और पढ़ना ये शारीरिक स्वस्थता या स्वास्थ्य के विकास में सहयोग नहीं करता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूसरी श्रेणी के लीवर में होता है। जैसा कि दोस्तों मैं लीवर यानी उत्तोलक के बारे में दो तीन वीडियो में बता चुकी हूँ अच्छे से, और इसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो किनसियोलॉजी एंड बायोमैकेनिक्स के Playlist में जाकर के इस वीडियो को उत्तोलक के बारे में देख सकते हैं दोस्तों। जैसे कि दोस्तों उत्तोलक जो है वह तीन प्रकार का होता है। आप एफ ए आर यानी कि एफ ए आर लिख करके उसके नीचे तीन सौ बारह लिख दीजिए एंड एक नीचे वन आएगा यानी कि फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक में एक्सिस बीच में रहेगा और आर के नीचे टू है तो द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में आर बीच में रहेगा यानी रेसिस्टेंस यानी भार, एंड एफ के नीचे थ्री है यानी कि तृतीय प्रकार के उत्तोलक में फोर्स बीच में रहेगा यानी बल, यानी कि फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक को संतुलन का लीवर, द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को बल का लीवर और तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का लीवर बोलते हैं। जैसे कि फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक में आपका एग्जाम्पल है तराजू, कैंची, प्लास, शीशा झूला जो बच्चों का झूला होता है। एंड दोस्तों हमारे शरीर में एग्जाम्पल है फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक का एक्सटेंशन ऑफ फोर आर्म यानी कि फोर आर्म का एक्सटेंशन यानी विस्तारण। ठीक है, एंड हमारा एंकल फ्लेक्शन और सिर को आगे पीछे झुकाना, वॉलीबॉल में स्मैश करना। एंड द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में भार बीच में रहता है यानी रेसिस्टेंस, इसको बल का लीवर कहते हैं द्वितीय प्रकार के उत्तोलक को। इसमें सरौता, कूड़ा उठाने की मशीन, नींबू निचोड़ने की मशीन, ठीक है, ये सब आता है। एंड इस शरीर में हमारे एग्जाम्पल है प्लांटर फ्लेक्शन, जो हमारा पूरा पैर होता है वो पूरा द्वितीय प्रकार का उत्तोलक का ही उदाहरण होता है। प्लांटर फ्लेक्शन एंड पुशअप लगाना, जबड़े का खुलना बंद होना एंड बास्केटबॉल व वॉलीबॉल में पंजे से जंप करना। जब बास्केटबॉल वॉलीबॉल में पंजे से जंप लेते हैं तो हमारे जो पैर की उंगलियां होती हैं, उंगलियों की जोड़ होती है, वो एक्सिस का काम करती है एंड काफ मसल्स फोर्स का काम करती है, बल लगाने का, और एड़ी जो है रेसिस्टेंस यानी भार का काम करती है। एंड तृतीय प्रकार के उत्तोलक को गति का उत्तोलक कहते हैं। ये हमारे शरीर में सबसे ज्यादा पाई जाती है। इसमें हमारा फोर्स यानी बल बीच में रहता है एक्सिस और रेसिस्टेंस के। इसमें उदाहरण है नाव चलाना, बेलचे से मिट्टी उठाना। हमारे शरीर में उदाहरण है आर्म फ्लेक्शन, ठीक है, आर्म एक्सटेंशन दोस्तों फर्स्ट प्रकार के उत्तोलक में उदाहरण है, जबकि आर्म फ्लेक्शन जो है वो तृतीय प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है। इसमें आर्म फ्लेक्शन में हमारा एल्बो ज्वाइंट जो है एक्सिस का काम करेगा, रेडियस ट्यूबरोसिटी मसल्स फोर्स का काम करेगा एंड अग्रभाग हाथ का प्रतिरोध का काम करेगा। And thigh flexion, hamstring curl, घुटने का मुड़ना, सीटअप करना, हाथ को ऊपर उठाना, ठीक है, ये आपका तृतीय प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, जैसे कि उत्तोलक में दोस्तों हमारे शरीर में जितने भी ज्वाइंट हैं वो एक्सिस का काम करता है, फलक्रम का, और जितना हमारे अंग का जो भार है वो रेसिस्टेंस का यानी वेट यानी भार का काम करेगा। एंड मांसपेशियां जो है बल लगाने का यानी फोर्स लगाने का काम करती है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि दू-, दूसरे श्रेणी के लीवर में होता है, क्या होता है दोस्तों, एफ ए आर तीन सौ बारह लिख दीजिए। तो दूसरे, दूसरे के ऊपर क्या है यानी आर के नीचे क्या है, टू है, यानी कि रेसिस्टेंस द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में रेसिस्टेंस बीच में रहेगा फोर्स और एक्सिस के, ठीक है। तो रेसिस्टेंस बीच में रहेगा फोर्स और एक्सिस के। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि प्रतिरोध आधार तथा बल के बीच में होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पैर की उंगलियों पर शरीर को उठाना किस बात का उदाहरण है? तो किस बात का उदाहरण है दोस्तों, पैर की उंगलियों पर शरीर को उठा रहे हैं, भार बीच में पड़ रहा है, यहाँ पे रेसिस्टेंस, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, द्वितीय श्रेणी का उत्तोलक यानी लीवर यहाँ पे होगा, ठीक है। जैसे कि दोस्तों पैर की उंगलियों पर शरीर को उठाना द्वितीय श्रेणी के लीवर का उदाहरण है। द्वितीय श्रेणी के लीवर में भार क्या है, हमेशा फलक्रम और फोर्स के बीच में होता है, एक्सिस और फोर्स के बीच में रहता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मान, मनुष्य के शरीर में अधिकतम उत्तोलक होते हैं। तो मनुष्य के शरीर में अधिकतम उत्तोलक कौन से होते हैं? तृतीय श्रेणी के उत्तोलक सबसे ज़्यादा हमारे शरीर में होते हैं। इसमें जो फोर्स होता है वो बीच में रहता है एक्सिस और रेसिस्टेंस के, ठीक है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने के योग्य है। जैसा कि दोस्तों प्रथम श्रेणी के उत्तोलक को संतुलन का लीवर कहते हैं और संतुलन बल और गति दोनों जब हमारे साम्य अवस्था में रहते हैं तभी संतुलन होता है। यानी कि प्रथम श्रेणी का उत्तोलक बढ़ाने के योग्य है। क्या बढ़ाने के? बल तथा गति दोनों को बढ़ाने के योग्य है, ठीक है। और प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में क्या होता है? एक्सिस बीच में होता है फल फोर्स एंड रेसिस्टेंस के, ठीक है। और इसमें क्या होता है, जो फलक्रम यानी एक्सिस होता है वो लीवर की लंबाई के साथ परिवर्तित किया जा सकता है, जिससे बल तथा गतिरोध दोनों की लंबाई में परिवर्तन किया जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संतुलन निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है दोस्तों? वस्तु के चौड़े आधार पर निर्भर करता है। यानी किसी वस्तु का आधार जितना चौड़ा होगा वह उतना ही संतुलन की स्थिति में होगा, ठीक है, वह उतना ही संतुलन की स्थिति पर होगा। और संतुलन है क्या दोस्तों, बैलेंस है क्या? यानी कि जब किसी वस्तु पर कोई बल इस तरह कार्य करे कि वस्तु का ना तो रेखीय गति करे और ना ही घूर्णन गति करे, उस स्थिति को हम संतुलन कहते हैं, इक्विलिब्रियम कहते हैं। हाँ, हमारा संतुलन जो इक्विलिब्रियम है किस बात पर निर्भर करता है दोस्तों? फर्स्ट बात पर निर्भर करता है कि केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण बल बिंदु यानी हमारे सीजी पॉइंट पर, यानी संतुलन में तब तक रहेगा वस्तु जब तक उसका सीजी यानी सेंटर ऑफ ग्रेविटी आधार यानी बेस के ऊपर रहे। सीजी जितना नीचे होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट आता है आधार का आकार। हमारा आधार कैसा है, यानी कि हमारा आधार जितना चौड़ा होगा, जितना बड़ा होगा, संतुलन उतना अच्छा होगा। आधार चौड़ा होने से उसका सीजी पॉइंट जो है वो शिफ्ट हो जाता है नीचे, जिससे गुरुत्वाकर्षण रेखा आधार पर ही रहता है, बाहर नहीं जाता है, ठीक है। एक होता है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट, जिसमें जैसे कान में हमारे हमारे कान में इंडोलिम्फ नाम का एक तरल पदार्थ होता है जो संतुलन में सहायक होता है। अपनी जगह से अगर हिल जाता है तो चक्कर आने लगता है। एक होता है विजुअल तथा काइनेस्थेटिक सेंस, ठीक है, विजुअल तथा काइनेस्थेटिक सेंस जो अपने आप आती है। जैसे कि हमारा पैर कांच पर पड़ने वाला होता है तो उससे हम चटकी से पहले ही अपने पैर को हटा देते हैं, इसको काइनेस्थेटिक सेंस कहते हैं, ठीक है। दोस्तों जो होता है कि स्त्रियों में पुरुषों की अपेक्षा संतुलन ज्यादा होता है। स्त्रियों के जो सीजी पॉइंट होता है पुरुषों के अपेक्षा नीचे होती है, इसलिए उसमें संतुलन ज्यादा होता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा जोड़ा सही है? नम्यता और विस्तार, अपवर्तन, अभिवर्तन, अस्थि, उपास्थि, विवाद प्रिय एवं विवाद विरोधी। तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, अस्थि और उपास्थि ये दोनों विभिन्न प्रकार के संयोजी ऊतक से बने होते हैं, ठीक है। ये जीव शरीर को सहारा यानी सपोर्ट, सुरक्षा यानी प्रोटेक्शन एंड गति यानी मूवमेंट में सहायता प्रदान करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सेट कमान पर धावक किस स्थिति में होता है? सेट कमान में धावक किस धावक किस स्थिति पर होता है दोस्तों? तो वह अस्थायी साम्य अवस्था में होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ। जैसे कि दोस्तों सेट कमान किसमें दिया जाता है? जैसे कि दोस्तों जब हम ट्रैक पर दौड़ते हैं तो जो स्प्रिंट दौड़े होती हैं, स्प्रिंट दौड़ों के अंतर्गत 100, 200, 400 मीटर दौड़, रिले रेस एंड 100, 200, 400, 110 मीटर बाधा दौड़ जो होती है ये स्प्रिंट दौड़ों में आती हैं। स्प्रिंट दौड़ों में तीन कमांड दिया जाता है और उसमें ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है और स्प्रिंट दौड़ों में क्राउच स्टार्ट लिया जाता है। तीन कमांड कौन कौन से दिए जाते हैं? On your mark set and go, on your mark set and go. And set के जब सेट पर होता है दोस्तों तो शरीर का भार अनबैलेंस होता है, पूरा भार हमारे हाथों पर होता है, ठीक है, और हमारी शारीरिक स्थिति जो होती है वो अस्थायी होती है। एंड दोस्तों जो स्प्रिंट दौड़ में तीन कमांड दिए जाते हैं, on your mark set and go. But जो लंबी दूरी की रेस होते हैं, लॉन्ग रेस होता है, 400 से ऊपर की जो दौड़े होती हैं उसमें दो ही कमांड दिए जाते हैं, उसमें ब्लॉक का प्रयोग नहीं किया जाता है, दो ही कमांड दिए जाते हैं, on your marks and go. तो इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोगों की भिन्नता विद्यमान है। लोगों की भिन्नता किसमें विद्यमान है? सभी व्यक्तित्व परिवर्तनशीलता में। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट होगा। सभी व्यक्तित्व की परिवर्तनशीलता में हमारा व्यक्तिगत भिन्नता जो है वो लोगों की व्यक्तिगत भिन्नता विद्यमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गतिवर्धन योग्यता को बढ़ाने के लिए प्रबलता कितनी होनी चाहिए? जैसे कि दोस्तों जितना अधिक हमारी जो भी कोई भी ट्रेनिंग है, कोई भी क्रिया है, हमारी इंटेंसिटी एंड वॉल्यूम पर निर्भर करती है। हमारा जो प्रशिक्षण भार है वो इंटेंसिटी और वॉल्यूम पर निर्भर करती है। इंटेंसिटी यानी तीव्रता, वॉल्यूम, वॉल्यूम का मतलब कि कार्य कितना समय तक किया गया।
इंटेंसिटी का मतलब है, तीव्रता का मतलब है कि कितनी स्पीड से किया गया। तो जितना कार्य की वॉल्यूम रहेगा, यानी कार्य जितना ज़्यादा समय की हो गई, उसमें तीव्रता यानी इंटेंसिटी उतना ही कम होगा, यानी उस कार्य को आप उतना ही धीरे धीरे करेंगे। और किसी कार्य का समय जितना ही कम होगा, यानी कि वॉल्यूम जितना ही कम होगा तो तीव्रता उतना ही ज़्यादा होगा, यानी इंटेंसिटी उतना ही ज़्यादा होगा। जैसे कि 100 मीटर स्प्रिंट रेस आप दौड़ रहे हैं तो इसमें पूरा दम लगा देते हैं, उसमें आप आपकी इंटेंसिटी 90 से 100 परसेंट तक होती है। जबकि जब आप मैराथन दौड़ दौड़ रहे हैं, एक हजार पंद्रह सौ मीटर की दौड़ दौड़ रहे हैं, तो उसमें आपकी एक लिमिट इंटेंसिटी होगी, क्योंकि पहले ही आप बहुत दम लगा देंगे तो आगे दौड़ नहीं दौड़ पाएँगे, ठीक है। उसमें इंडोरेंस डेवलप होता है लंबी लंबी अवधि की क्रिया में, तो उसमें तीव्रता कम होती है। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि गतिवर्धन योग्यता को बढ़ाने के लिए प्रबलता कितनी होनी चाहिए, तो गति को बढ़ाने के लिए प्रबलता 100 परसेंट तक होनी चाहिए। तो 75 से 100 परसेंट यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। सभी क्वेश्चन आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन को बारीकी से समझिए दोस्तों, क्योंकि पढ़ने से कुछ नहीं होगा, समझेंगे तो आप किसी भी प्रकार से प्रश्न घुमा के देगा, आप उसको आंसर दे लेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और बने रहिए मेरे चैनल पे सभी टॉपिक्स को सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए। तो दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।